नमस्कार दोस्तों, दा यूटूब ब्लोग में आप सबोंखा स्वागत हैं। आपको ये साइकल का कुछ पार्ट सा दिखाई दे रहा है। जिसमें ये नावजवान बैठा हुआ है, हाथ में पकड़ा है चाकू। और दोनों पैरों के सहारे से साइकल का पाइडल जैसा दिखाई दे रहा है और रीम और उपर का जो हिस्सा है एक चाकू, टांगा और बैठी को धार करने का पत्थर है। और इस देशी बॉआय ने एक ऐसा आउजार बनाया जिससे की आप चाकू, बैठी, टांगा को धार कर सकते हैं। इस इनसान को देखने के बाद हम सबों को एक सीख मिलता है, कि अगर इनसान सोच ले कि हमें बेरोजगार नहीं रहना है, कुछ न कुछ जिंदगी में करना है, तो वो इनसान वाके में कुछ कर सकता है। जिस इनसान को आप दिखाई दे रहा है कि ये काम करते हुए, ये पढ़ा लिखा पोस्ट ग्रेजवेट है, अंग्रेजी में अच्छा खासा बात करता है। कई बार इन्होंने सारकारी वेकेंसी में फोरम भरा, एक जाम दिया, दोर लगाया, लकिन नौकरी नहीं हुई, इसके बाद भी इन्होंने थार नहीं माना, और इस देशी अंदाज के एक जुगार लगाया, और अभी महिना का 15-20 हजार रुपया अमा लेता है। जब इस लड़का से हमने बात किया कि आपने पढ़ाय लिखाई करने के साथ जौब करना चाहिए, तो आपने ऐसा क्यूं किया, तो बताया कि हम कई बार संघर्ष किये नहीं मिला, इसका मतलब ये नहीं कि हम जिन्दगी से हार गए हैं। जरूरी इस बात की है कि इसवर ने जब हमें इस धरती में भेजा है, तो हमें अपनी दिमाग को चलाना चाहिए और कुछ ना कुछ काम करना चाहिए। तो मैंने जब देखा कि साइकिल के कुछ पार्ट्स को देखा, तो मुझे लगा कि कुछ इसका आउजार बना के हमें दो पैसा कमाया जा सकता है। और इसके बाद मैंने इसको बनाया, जब मैं अभी लोगों के यहां जाता हूँ, और चाकु को, टांगा को, और बैठी को धार करता हूँ, तो लोग से प्यार भी मिलता है, और मेरा काम भी हो जाता है। और दूसरी बात यह है कि इस जो पैडल नुमा जो दिखाई दे रहा है, जिसको हम बार बार पेड़ते हैं, तो मेरा सरीर बिलकुल फीट रहता है, मुझे एक्स्ट्रा एक्सरसाइज करने की जरुवत नहीं होता है, और इस काम करने से हम सभी जगा घूम भी जा रहे हैं, घर परिवार का रोजी रोटी चल रहा है, और हमको पढ़ाई लिखाई करने के बाद ये कभी एहसास नहीं हुआ, कि हम पढ़े लिखे मेरे पढ़ाई कहीं वेकार तो नहीं चला गया, पढ़े लिखें, तभी मुझे साइकिल का पार्ट को देखके मुझे ये समझ में आय कि अगर इनसान सोच ले तो कुछ भी काम करके पैसा कमाया जा सकता है, जरूरी नहीं है कि पढ़ने के बाद आपको नौकरी ही मिली और नौकरी ना मिले तो हम बेरोजगार नहीं है, ये लड़का से बात करते हैं मुझे ऐसा लगा कि दुनिया में कोई भी काम हाड नहीं ह और कोई मुश्किल भी नहीं है, जरूरी है आपको उस चीज को करने का, अगर आप में जुनून है, पैसन है, करने की इच्छा है, चाहत है, दो पैसा कमाने की गुन है, तो फिर आप कभी दुनिया में भोखे मरेंग नहीं, आप दुनिया की किसी भी कोने में जाएंगे, तो आप दो पैसा कमाएंगे, आपको पैसा कमाने से कोई रोक नहीं सकता, जैसा कि इस लड़का को अभी आप काम करते हुए देख रहे हैं, ये लड़का पोस्ट ग्रेजुएट है, अच्छा अंग्रेजी बात करता है, अगर ये चाहता तो जौब कोई पीछे ही रहता, लेकिन उन्हों ने उस काम को ना करके और एक अनोखी आवजार बना के काम किया,